महाकाल की नगरी उज्जैन में महाकाल jyotirling के अलावा चौरासी महादेव भी स्थापित हैं, जिनका अपना अपना अलग महत्व है। इन चौरासी महादेवों के दर्शन करना बेहद लाभकारी होता है। आइए जानते हैं इन चौरासी महादेव के महत्व एवं इनके इतिहास के बारे में। उज्जैन के सिंहपुरी में स्थित रूपेश्वर महादेव चौरासी महादेवों में बासठवें नंबर के महादेव हैं। स्कंद पुराण के अनुसार पादम कल्प में कमल से उत्पन्न राजा पद्म था। एक बार वह अपने अनुचरों के साथ कई हाथी घोड़े लेकर शिकार खेलने गया। एक गहन वन में पहुंचने पर उसे एक सुंदर आश्रम दिखाई दिया। वहां उसे कोई ऋषि दिखाई नहीं दिया। तब उसने आवाज लगाई। तब आश्रम से एक सुंदर तपस्विनी बाहर आई। उसने राजा को आसन दिया और आने का कारण पूछा। राजा ने कहा, वह यहाँ मुनि की उपासना करने के लिए आया है। तब कन्या ने कहा, राजन, मुझे मेरे पिता का पता नहीं है। मैं कण्व ऋषि को ही अपना पिता मानती हूँ। राजा ने कहा, सुंदरी, बातचीत से तुम राजकुमारी लगती हो। मैं चाहता हूँ कि तुम मुझसे गंधर्व विवाह कर लो। कन्या ने कहा, आप थोड़ी प्रतीक्षा कीजिए, मुनि आते ही होंगे, वे मेरा आपसे विवाह कर देंगे। परंतु बिना प्रतीक्षा किए उन्होंने विवाह कर लिया। वे आश्रम से जाने लगे। उसी समय कण्व वहां आ गए। लज्जा के मारे कन्या कण्व के पास नहीं गई। कण्व क्रुद्ध हो गए। उनके श्राप से वे दोनों क्रूप हो गए। तब कन्या ने मुनि से अपराध के लिए क्षमा मांगी। मुनि ने कहा, मेरे श्राप से मुक्ति के लिए तुम महाकाल वन में जाओ। वहां पशुपतीश्वर के पूर्व में एक लिंग है। तुम दोनों वहां जाकर उनकी पूजा करो। उनके दर्शन पूजन से तुम्हें पुनः अपना रूप प्राप्त होगा। तब वे दोनों महाकाल वन में गए। इस लिंग के दर्शन से उन्हें अपना रूप प्राप्त हो गया। इस कारण यह लिंग रूपेश्वर कहलाया। वह राजा अपनी पत्नी के साथ अपने राज्य को लौट गया। उसने सुखपूर्वक राज्य किया। अंत में उसे मोक्ष मिला। रूपेश्वर के दर्शन करने से मनुष्य धनवान और रूपवान होता है। चौरासी महादेवों के महत्व को जानने के लिए और उनके साक्षात दर्शन के लिए हमारे YouTube चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक व शेयर करें ताकि बाकी लोग भी इसके महत्व और इनकी महत्ता के बारे में जान सकें। ओम नमः शिवाय।